चंडी देवी बागवहरा महासमत मातव चंडी का मंदिर पहाडी के उपर इस्थित है यह मंदिर जिला महासमत से लगबग 38 किलोमेटर की दूरी पर इस्थित है मा चंडी से जुड़ी एक खास बात ये है कि मा की प्रतिमा निरंतर बढ़ रही है मंदिर ट्रस्ट कई बार मंदिर को बना चुका है पर मा की प्रतिमा कुछी सालों में छट को छू जाती है और मंदिर को फिर से तोड़ा पड़ता है बर्तमान में मा की प्रतिमा लगबग 9 से 10 वीट तक उंची है मा की प्रत्यक्ष महिमा तब देखने को मिलती है जब प्रशाद लेने वालों की भीड में भालू महराज भी शामिल होते हैं जी हाँ आश्रे की बात है यहाँ एक मादा और उसके दो शावक भालू रोज शाम को आरती के बाद माता का प्रशाद लेने आते हैं लेट कर दनवत प्रणाम करते हैं पुजारी से प्रशाद लेकर खाते हैं और चुपचाप अपने रास्ते लोड़ जाते हैं यह भालू बहुत पहले से यहाँ पर आ रहे हैं इन में बड़े नर्भालू भी शामिल थे पर अब उनकी म्रत्य हो चुकी है उनकी इस परंपरा को अब उनके नन्ने शावक आगे बढ़ा रहे हैं खुले में आने वाली इन भालू से अब तक किसी भी आगंतुकों को कोई हानी नहीं हुई है श्रदालू अपने हातों से इने प्रशाद खिलाते हैं हाला कि किसी भी अप्रिय घटना होने की स्थिती में मंदिर ट्रस्ट ने अपनी जवाबदारी ना होने की पक्ष में जगे जगे नोटिस बोड लगा रखे इन लोगों ने यहां पर भालू के आने वाली जगे को भी पूरी तरह से पैक कर दिया है ताकि भालू को भी कोई भी व्यक्ती नुक्सान न पहुचा सकी